EPS पंचानवे पेंशन भोगियों को न्यूनतम पेंशन सात पाँच शून्य शून्य प्लस दा और हायर पेंशन न मिलने का कारण क्यों हो रही है देरी? EPS पंचानवे पेंशन भोगी लंबे समय से सात पाँच शून्य शून्य प्लस दा की मांग कर रहे हैं। बार बार आश्वासन मिलने के बावजूद उनकी मांग अब तक पूरी नहीं हो पाई है। अभी न्यूनतम पेंशन एक हजार रुपये है, उसको बढ़ाने में सरकार दिलचस्पी क्यों नहीं ले रही है? वहीं पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद भी हायर पेंशन मिलने में भी देरी हो रही है। आखिर न्यूनतम पेंशन बढ़ाने और हायर पेंशन मिलने में भी देरी का क्या कारण है? चलिए पूरी सच्चाई जान लेते हैं। एक आंदोलन में अधिकांश EPS पंचानवे पेंशन भोगियों की भागीदारी नहीं। EPS पंचानवे पेंशन भोगियों की कुल संख्या लगभग अठहत्तर लाख है, लेकिन बहुत सारे पेंशन भोगी बहुत सारी चीज़ों से अवगत नहीं होते हैं, इसलिए वह किसी आंदोलन में भाग नहीं ले पाते हैं। इससे यह मुद्दा व्यापक स्तर पर उठ नहीं पाया है और न ही पर्याप्त समर्थन प्राप्त कर सका है। बहुत सारे पेंशन भोगी पेंशन मुद्दों के प्रति जागरूक नहीं हैं, वे इनसे अनभिज्ञ हैं, इसलिए इन मुद्दों पर ध्यान नहीं दे पा रहे हैं। दो, सभी संबंधित EPS पंचानवे यूनियन के बीच एकता की कमी। आंदोलन या कानूनी प्रक्रिया में शामिल सभी संबंधित EPS पंचानवे यूनियनों के बीच एकता की कमी है। यह विभाजन समस्या के समाधान में बड़ी बाधा उत्पन्न कर रहा है और इसे और कठिन बना रहा है। EPS पंचानवे पेंशनरों और सदस्यों के बीच जागरूकता बढ़ाने के लिए प्रभावी अभियानों की कमी है। यदि सही तरीके से जागरूकता अभियान चलाए जाते तो पेंशनरों और सदस्यों को उनके अधिकारों के बारे में सही जानकारी मिलती और वे संगठित होकर अपने हक की लड़ाई लड़ सकते थे। तीन, कानूनी ज्ञान की कमी। अधिकांश संबंधित EPS पंचानवे पेंशनरों और उनके संबंधित संघों के नेतृत्व में उचित कानूनी ज्ञान की कमी है। वे न्यूनतम पेंशन या हायर पेंशन मुद्दों पर EPFO भारत सरकार और अदालत को सही कानूनी तर्क देने में सक्षम नहीं है और इन मुद्दों को कानूनी पहलुओं के साथ सही तरीके से समझने की अनिच्छा दिखा रहे हैं। चार, विभिन्न एजेंसियों और सोशल मीडिया चैनलों की नकारात्मक राय। विभिन्न एजेंसियां, विशेष रूप से कई सोशल मीडिया चैनल और कई EPS पंचानवे पेंशनर और सदस्य न्यूनतम पेंशन या हायर पेंशन मुद्दों के खिलाफ लगातार तर्क दे रहे हैं। इसके कारण कई EPS पंचानवे पेंशनर और सदस्य बिना सही तरीके से इन मुद्दों को जाने, इन रायों पर विश्वास कर रहे हैं, जिससे मामले में और भी भ्रम पैदा हो रहा है। पाँच, सरकार और EPFO की प्रक्रियात्मक देरी।
सरकार और EPFO, कर्मचारी भविष्य निधि संगठन द्वारा प्रक्रियात्मक देरी भी एक महत्वपूर्ण कारण है। हायर पेंशन पीपीओ, पेंशन भुगतान आदेश या मांग पत्र जारी करने में देरी से भी पेंशनरों की समस्याएं बढ़ गई हैं। यह देरी न केवल पेंशनरों के लिए वित्तीय संकट का कारण बनती है, बल्कि उनके जीवन स्तर को भी प्रभावित करती है। छह राजनीतिक हस्तक्षेप और समर्थन की कमी। EPS पंचानवे पेंशन मुद्दों पर राजनीतिक हस्तक्षेप और समर्थन की कमी भी एक महत्वपूर्ण कारक है। इन मुद्दों को राजनीतिक दलों द्वारा पर्याप्त समर्थन नहीं मिला है, जिससे सरकार पर दबाव नहीं बन पाया है कि वे जल्दी और प्रभावी निर्णय लें। सात आर्थिक दबाव और संसाधनों की कमी। EPS पंचानवे पेंशनरों और सदस्यों के अधिकांश मामलों में आर्थिक दबाव और संसाधनों की कमी भी एक प्रमुख समस्या है। बहुत से पेंशनर और सदस्य अपनी आर्थिक स्थिति के कारण इन मुद्दों पर लड़ने में असमर्थ हैं। यह आर्थिक कमजोरी उन्हें अपनी आवाज उठाने से रोकती है। इन सभी कारणों से EPS पंचानवे न्यूनतम पेंशन मुद्दे का समाधान अब तक नहीं हो पाया है और पेंशनर एवं सदस्य अपने अधिकारों से वंचित हैं। इन मुद्दों को हल करने के लिए एक संगठित और सामूहिक प्रयास की आवश्यकता है, जिसमें सभी संबंधित पक्षों की सक्रिय भागीदारी हो। पीएम मोदी, EPFO, EPS पचानवे हायर पेंशन और न्यूनतम सात हजार पाँच सौ पेंशन से जुड़ी ताज़ा खबर पढ़िए। देश भर के पेंशनर्स अपने मन की बात सरकार तक पहुंचाने के लिए खुलकर पोस्ट कर रहे हैं। सूचनाजी न्यूज़, छत्तीसगढ़। पीएम मोदी और डॉक्टर जितेंद्र सिंह के हाथों में कार्मिक, लोक शिकायत और पेंशन मंत्रालय है। नरेंद्र मोदी के समर्थक और विरोधी पेंशन को लेकर क्या सोचते हैं? कर्मचारी भविष्य निधि संगठन, एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन के सदस्य कर्मचारी पेंशन योजना उन्नीस सौ पंचानवे, एम्प्लॉइज पेंशन स्कीम उन्नीस सौ पंचानवे की न्यूनतम पेंशन के लिए आंदोलन कर रहे हैं। EPFO, EPFO पर आरोपों की बौछार हो रही है। EPS पचानवे पेंशन, EPS पचानवे पेंशन सात हजार पाँच सौ रुपये कब से मिलेगी? इन तमाम सवालों का जवाब किसी के पास नहीं है। सरकार की तरफ से भी कोई आश्वासन नहीं दिया गया है। लेकिन सोशल मीडिया पर पेंशन भोगी सरकार को लेकर क्या सोच रहे हैं, इसकी झलक आपको यहाँ दिख जाएगी।
पीएम मोदी और डॉक्टर जितेंद्र सिंह के हाथों में कार्मिक, लोक शिकायत और पेंशन मंत्रालय की कमान होने से कितनी उम्मीदें हैं या नहीं, इस पर पेंशनर्स देवराज जोसेफ ने कहा, दो शून्य एक चार से दो हज़ार चौबीस, दस वर्ष तक बिना किसी सकारात्मक परिणाम के चुपचाप गुजर गए और यह जुमला अगले पाँच वर्षों तक जारी रहेगा। कोई उम्मीद नहीं है। इनके पोस्ट पर कमेंट करते हुए हराधन बनर्जी ने लिखा, देवराज जोसेफ हम सब चले जाएंगे, लेकिन मुझे लगता है कि कोई सकारात्मक परिणाम नहीं होगा। एरियर के साथ पेंशन कब मिलेगी? पेंशन आंदोलन में खोलकर लिखने वाले विजय प्रसाद सिंह ने लिखा, सुप्रीम कोर्ट 4 नवंबर 2022 को आया ऑर्डर कब तक लागू होगा? पीपीओ कब तक निरस्त होगा? EPFO कर्मचारी, EPFO एम्प्लॉय के बैंक खाते में एरियर के साथ पेंशन कब तक भेजेगा? क्या पेंशन टैक्स फ्री होगी? कर्मचारी को उसकी मौत के बाद बची रकम का भुगतान आश्रित को किया जाएगा? क्या पेंशन दा से लिंक होगा? पूछता है कर्मचारी। हायर पेंशन को लेकर दर्द भी छलका। सुबोध कुमार सिंघल ने पेंशन मंत्रालय, पेंशन मिनिस्ट्री पर ही सवाल उठा दिया है। लिखा, पेंशन मंत्रालय मेरे विचार से सरकारी और तथ्यों के बारे में कार्य करता है। वहीं एक अन्य पोस्ट में सदानंदन एवी ने अपने मन की बात लिखी कि यह मोदी का आखिरी कार्यकाल है। अब पेंशन विभाग उनके पास है। वे भाजपा को सत्ता में बनाए रखने के लिए कोई भी दांव खेल सकते हैं। EPFO की कठोर कार्रवाई हमारे फंड में हेरफेर करना और अपने खर्च के लिए उसका इस्तेमाल करना है, जो उनके निर्देशानुसार है और बहुत सारे घोटालों को छुपाना है। इसलिए हमारी उच्च पेंशन को नकारना EPFO के अस्तित्व का मुद्दा है। कई ईपीएस पेंशन भोगियों, ईपीएस पेंशनर्स ने भाजपा को वोट दिया। अगर हम एकजुट होते और भारत के लिए वोट करते तो परिदृश्य अलग होता। ब्रेकिंग न्यूज़, EPS पचानवे हायर पेंशन पचास हजार तक मिली नहीं, अब नॉर्मल पेंशन भी रुकी। भटक रहे सेल कर्मचारी अधिकारी कर्मचारी उच्च पेंशन योजना उन्नीस सौ पंचानवे, एम्प्लॉइज higher pension scheme उन्नीस सौ पंचानवे के लिए देश भर में ज्वाइंट ऑप्शन फॉर्म भरे जा चुके हैं। अजमत अली, भिलाई। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन, एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन पर एक और सवाल उठ गया है। EPFO, EPFO पर आरोप लगाया जा रहा है कि EPS पचानवे हायर पेंशन चालू किया नहीं, अब नॉर्मल पेंशन भी रोक दिया है। नॉर्मल पेंशन, नॉर्मल पेंशन नहीं बनने की वजह से कर्मचारी और अधिकारी परेशान हो रहे हैं।
समस्या समाधान के लिए ट्रेड यूनियन कार्यालय का चक्कर लगा रहे हैं। सही जानकारी के लिए EPFO, EPFO और उच्च प्रबंधन तक बात पहुंचा रहे हैं। कर्मचारी उच्च पेंशन योजना उन्नीस सौ पंचानवे, एम्प्लॉइज higher pension scheme उन्नीस सौ पंचानवे के लिए देश भर में ज्वाइंट ऑप्शन फॉर्म भरे जा चुके हैं। ताज़ा मामला Steel Authority of India Limited, Steel Authority of India Limited का है। सेल, सेल की unit Bhilai steel plant, Bhilai steel plant के कर्मचारी और अधिकारी आरोप लगा रहे हैं कि अट्ठावन साल की आयु पूरी हो चुकी है, लेकिन अब तक नॉर्मल पेंशन भी चालू नहीं हो सकी है। ऐसा क्यों हो रहा है, इसकी सही जानकारी तक साझा नहीं की जा रही है। EPS पचानवे, EPS पचानवे हायर पेंशन की तमन्ना पाले बीएसपी, बीएसपी कार्मिक पूर्व मान्यता प्राप्त यूनियन सीटू, सिटू के कार्यालय पहुंचे तो राज खुला। महासचिव जेपी त्रिवेदी ने सूचनाजी डॉट कॉम, सूचनाजी डॉट कॉम को बताया कि नॉर्मल पेंशन के रूप में करीब चार हजार से पाँच हजार के बीच राशि बनती है। जिन कर्मचारियों और अधिकारियों की उम्र अट्ठावन साल पूरी हो चुकी है, उनको पेंशन का लाभ मिलना शुरू हो जाता है। EPS पचानवे हायर पेंशन से पहले नॉर्मल पेंशन क्यों जरूरी? सीटू महासचिव जगन्नाथ प्रसाद त्रिवेदी बताते हैं कि EPS पचानवे हायर पेंशन के लिए ज्वाइंट ऑप्शन फॉर्म भरा गया है। EPFO को प्रक्रिया पूरी करके उच्च वेतन पर उच्च पेंशन देनी है। सही जानकारी नहीं होने से लोग परेशान हो रहे हैं। EPFO के रायपुर कार्यालय और बीएसपी के ऑफिसों का चक्कर लगाना पड़ रहा है। नॉर्मल पेंशन अलग बात है, हायर पेंशन विकल्प है, लेना या नहीं लेना है, लेकिन नॉर्मल पेंशन तो मिलनी ही है। हर महीने रिटायर हो रहे एक सौ से एक सौ पचास। Steel Authority of India Limited, Steel Authority of India Limited से हर महीने हजार से अधिक कर्मचारी और अधिकारी रिटायर हो रहे हैं। सेल, सेल की unit Bhilai steel plant, Bhilai steel plant से अकेले करीब एक सौ से एक सौ पचास कर्मचारी और अधिकारी रिटायर हो रहे हैं।